नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों एक बड़ा अपडेट आ रहा है RBI की तरफ से। अगर आप देखेंगे RBI की तरफ से कल के लिए बड़ा अपडेट आ रहा है, क्योंकि आपको पता है कि जितने भी बैंक हैं, HDFC bank, ICICI bank, देखिएगा जितने भी दिग्गज बैंक हैं उनके उनके लिए डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और लास्ट पर्टिकुलर फ्राइडे को ये डेटा निगेटिव आया था। तो आपको पता है निगेटिव जो आया था आफ्टर लॉन्ग टाइम जो निगेटिविटी देखने को मिली थी उसका इंपैक्ट आपने मार्केट में देखा कि इंपैक्ट आपको देखने को मिला कि किस तरीके से मार्केट ने बिहेव करा पूरे के पूरे वीक में। तो आप देख सकते हैं डेटा आ चुका है और ये डेटा पूरे बैंकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। फ्राइडे शाम को आता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 31 मिनट पहले इकोनॉमिक टाइम्स पे जाके या फिर कहीं पे भी जाके आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे इंडियन फॉरेक्स रिजर्व अगर आप देखेंगे तो इनमें जंप देखने को मिला है फिर से, यानी कि फिर से वो जो ट्रैक है वो कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रहा है। और जो तेजी आई है वो 1.6 बिलियन डॉलर की आई है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है बैंकों के लिए, क्योंकि RBI को भी पिछले पर्टिकुलर वीक में काफी ज्यादा बड़ा शॉक लगा था, जबकि देखिएगा डॉलर कहीं से भी बढ़ नहीं रहा था, ना हमारी करेंसी ने एज सच कोई भी देखेगा बहुत बड़ा लो बनाया हो लास्ट पर्टिकुलर वीक में भी। तो ऐसे में इतना डेटा जो खराब आ गया था फॉरेक्स का वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट कर रहा था निफ्टी बैंक के लिए। लेकिन अब फिर से ये डेटा अच्छा आया है, जो कि एक बहुत ही बहुत ही राहत की सांस है, क्योंकि आपको पता है कि इस समय फॉरेक्स लगातार बढ़ते रहना कितना इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। तो आप देख सकते हैं कि जब आपको पता है कि फॉरेक्स आपके पास पर्याप्त मात्रा में होता है, RBI के पास पर्याप्त मात्रा में होता है, तो डॉलर में कहीं से भी तेजी आती है तो वहां पे RBI फॉरेक्स मार्केट में शॉर्ट पोजीशंस लेकर डॉलर पर देखेगा बहुत ज्यादा अपने इंडियन रूपी पे दबाव नहीं बनने देता। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से रिजर्व एक्सपीरियंस मॉडेस्ट इंक्रीज, काफी अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिला है 1.6 बिलियन डॉलर का। और जो आपका तकरीबन तकरीबन इस समय देखिएगा जो फॉरेक्स हो गया है वो 619 बिलियन डॉलर का हो गया है। कितना हो गया है? 619 बिलियन डॉलर का हो गया है according to the Reserve Bank of India on Friday. अगर आप देखेंगे दावोस में ही उन्होंने अभी बोला है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में उन्होंने बोला है, और देखिएगा उन्होंने कमिटमेंट किया है यहाँ पे कि वो लगातार देखिएगा एक बहुत ही हेल्दी फॉरेक्स क्रिएट करेंगे आने वाले टाइम में। और चाहे जितने भी चैलेंजिंग टास्क देखने को मिले, चाहे जितने भी चैलेंजिंग जियोपॉलिटिकल टेंशन देखने को मिले, तो आपको पता है उसी पथ पर आगे बढ़ रहे हैं। और आपको पता है कि किसी भी देश में फॉरेक्स का बढ़ना अट्रैक्ट करता है एफआईआई देखिएगा फंडिंग को, एफआईआई देखिएगा इन्वेस्टमेंट को। पिछले हफ्ते देखिएगा इसमें काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, तो आपको भी पता है कि पिछले हफ्ते में बीस हज़ार यानी इस पर्टिकुलर वीक में बीस हज़ार करोड़ का माल सेल करा है एफआईआई ने, जो आज तक कभी भी नहीं देखने को मिला विद इन टू डेज में। तो आप देख सकते हैं कितनी बड़ी बात है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पिछले जो हफ्ते में जो हम लोग को शॉक लगा था वो भी आपको देखना जरूरी है, क्योंकि लगातार हम बढ़ ही रहे थे, लगातार फॉरेक्स बढ़ रहा था। अचानक से ना डॉलर देखिएगा बढ़ा, ना हमारी करेंसी में कोई लो बना था लास्ट पर्टिकुलर पर्टिकुलर वीक में, बट अचानक से ये देखिएगा डेटा आ गया था। डेटा कितना आया था, 5.89 बिलियन डॉलर का आपको फॉल देखने को मिला था। तो जब इस तरीके का फॉल अचानक से देखने को मिलता है तो एफआईआई पे बहुत इंपैक्ट पड़ता है। तो एफआईआई पे कैसा इंपैक्ट पड़ा इस पर्टिकुलर वीक में वो आप एफआईआई डेटा देख सकते हो। और जितना महीने दो महीने में बेचते हैं एफआईआई उतना जस्ट उन्होंने विद इन टू डेज में सेल आउट करा है। और आपको पता है जिसके कारण देखिएगा निफ्टी बैंक में देखिएगा आप समझ सकते हैं तकरीबन तकरीबन अगर आप देखेंगे तो ढाई हज़ार से छब्बीस सौ पॉइंट का फॉल आया है। और निफ्टी में अगर आप देखेंगे तो सात आठ सौ नौ सौ पॉइंट का फॉल आपने देखा है इन पर्टिकुलर चार ट्रेडिंग सेशंस में। और अब तक का हाई जो रहा है वो 645 बिलियन डॉलर रहा है। अगर स्ट्रैटेजिक वे में इसी तरीके से हम बढ़ते रहे तो हो सकता है कि इस पर्टिकुलर ईयर में हम इस पर्टिकुलर देखिएगा ऑल टाइम हाई को भी पिक कर सकते हैं। अब आगे बढ़ेंगे तो अब आगे बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं कि RBI में फॉरेक्स के डेटा में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका जो देखिएगा होता है एफसीए अकाउंट। एफसीए अकाउंट में काफ़ी अच्छा यहाँ पे जंप देखने को मिल रहा है जैसा कि आप देख रहे हो। फिर अगर आप देखेंगे इसके बाद होता है आपका गोल्ड रिजर्व। तो गोल्ड रिजर्व में देखिएगा गोल्ड डाउन हुआ है तो गोल्ड रिजर्व कम हुए हैं। अगर गोल्ड रिजर्व भी देखिएगा अप हो रहे होते तो ये डेटा और भी अच्छा आता। एसडीआर अगर आप देखेंगे तो इसमें इंक्रीमेंट देखने को मिला है 12 मिलियन डॉलर का। अगर आप आईएमएफ में पोजीशन देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं द मॉनेटरी पोजीशन जो है हमारी आईएमएफ में पिछले हफ्ते गिरी थी, इस हफ्ते अगर आप देखेंगे 6 मिलियन डॉलर से बढ़ गई है। तो ये पूरी तरीके से देखिएगा हमारी करेंसी के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट है जो कि काफ़ी अच्छा हाई बना रही है इस पर्टिकुलर वीक का। तो ये निफ्टी बैंक के लिए पॉजिटिव अपडेट है, फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.